United Nation data के अनुसार आज हमारे देश में total population है 141 करोड़ और 2021 के एक रिपोर्ट के अनुसार इस देश में अभी भी 16.4% यानि की लगबग 30 करोड़ से ज्यादा लोग गरीब है जिनके पास ना तो proper रहने के लिए घर है ना ही पहनने के लिए कपड़े और ना ही खाने के लिए खाना लेकिन आखिर हमारे देश में इस खतरनाक मंजर की असली वज़ा क्या है जानते हैं इसके असली सच को सिर्फ 60 सेकेंड की वीडियो में इस देश के गरीबी के पीछे दो सबसे बड़े कारण है पहला less utilization of resources हमारे देश में ना तो लोगों की कमी है और ना ही resources यानि की संसाधुनों लेकिन अगर किसी चीज की कमी है तो वो है proper education देश के करीब 15 करोड से भी ज्यादा बच्चों के पास basic school यानि की कच्छा पास तक की भी सिच्छा नहीं है यानि की कारण है कि देश में संसाधुनों के होने के बावजूद भी हम उनका इस्तमाल नहीं कर पा रहे हैं और दूसरा कारण है rising of unemployment इसले आठ सालों में करी 22 करोड लोगों ने गौर्नमेंट जॉब के लिए अपलाई किया लेकिन उनमें से सिर्फ 7,22,000 लोग ही सिलेक्ट कियेगे यह जो रेशियों यहाँ पर यह 1 इंटू 300 यानि की 300 लोगों में सिर्फ एक ही बंदे की जॉब लेगी और यह इंडिया की poverty का दूसरा सबसे बड़ा कारण है विडियो के लिए चलिए सब्सक्राइब करो यार